Good morning students, today we will learn lesson 5, page number 41 Listen to John and Nidhi, make a shopping list John and Nidhi एक shopping list बना रहे हैं, आपको उसको सुनना है Listen to them carefully and fill in the quantity of the things they want to buy आप ध्यान से सुनेंगे और जितना जितना समान वो खरीदना चाहरे हैं उसकी quantity आपको यहां list में fill करनी है एक आपको करके दे दिया गया है, बाकी आपको करना है तो चलिए, conversation सुनते हैं Listen to John and Nidhi, make a shopping list Listen to them carefully and fill in the quantity of the things they want to buy One is done for you John, let's make our shopping list Sure, what do I write first? Two kilos of sugar Okay Three kilos of rice We need oil too Yes, four liters oil and two liters milk Okay, let's buy some fruits too Okay, let's take six bananas, one kilo apples and half kilo oranges Please write five kilo wheat flour too Okay, let's take a look at this list Okay, let's take a look at this list Okay, let's take a look at this list, let's take a look at this list Medicine will get this medicine, Bandit will get this उसके बाद आप कहा जा रहे हो बेकरी जा रहे हो तो आपको चोकलेट केक मिलेगा और अगर फिस्ट पारकेट जा रहे हो तो वहाँ से आपको फिस्ट बुलेगी ठीक है यह देखो, यहां पर bakery से आपको chocolate cake मिलेगा fashion shop से आपको clothes मिल जाएंगे, jacket और t-shirt मिल जाएंगी bookworm shop से आपको books मिल जाएंगे notebook मिल जाएंगे meat shop से आपको fish मिल जाएंगी green grocery से आपको vegetables और fruits मिल जाएंगे और pharmacy से आपको band-aid and medicines मिल जाएंगे ठीक है now ask and answer work in pairs take turns to ask and answer the question ठीक है आपको work करना है pairs में ठीक है question answer करना है work in pairs role play a conversation between a shopkeeper and a customer ठीक है आप अपना एक partner ले लिजे और जैसे आप shop जाते हैं कोई चीज़ खरीदने वहां पर आप shopkeeper के साथ में जो भी बाते करते हैं वैसे ही आपको acting कर लिए ठीक है तो आप क्या पूछेंगे ask the price of things using the question given below ठीक है आपको जो भी चीज़ आप खरीदने जा रहे हूं उसका प्राइस पूछना है ठीक है तो प्राइस पूछने के लिए आप क्या के question का यूज कर सकते हो जैसे आपको शुगर ले नहीं है तो how much is one kilo sugar for? एक kilo sugar कितने की? पूछते हैं न? वैसे ही how much are eight bananas for? हाट बनाना कितने का? ठीक है तो ऐसे याप अलग-अलग समानों की list बना के उसका प्राइस पूछ सकते हो जैसे अगर orange पूछना है तो how much is one kilo orange for? ठीक है या मिल्क पूछना है तो how much is one liter milk for? ठीक है आसे ही आप अलग-अलग questions बना सकते हूँ ठीक है तो आपको answer मिलेगा one kilo sugar is for rupees 40 ना 40 रूपीस ठीक है एक kilo शक्कर का कितना 40 रूपीस या eight bananas are for 35 रूपीस ठीक है और one liter milk is for 50 रूपीस ठीक है इस तरह से आप अपने question का answer भी कर सकते हूँ things to buy क्या-क्या चीज़े आपको खरीदनी है आप यहां से hint ले सकते हो ठीक है मतलब question आपको किस-किस चीज़ के लिए prepare करना है यहां पर box में आपको बहुत सारे अलग-लग चीज़े दिखें ठीक है क्या-क्या खरीदना है और आप किस unit में उसको खरीद सकते हो वो भी दिया हुआ है तो आप यह रोल-प्ले करना ठीक है रोल-प्ले करना किलो फ्लोवल मतलब आटब इसमे मिलेगा किलो मिलेगा निर्जे więc मिलेगा पास्ता खरीदना है तो उसका packet आपको मिलेगा टीक है नूडल्स केपेक आपको मिलेगे बनाना करना है तो वदनेवी जूर्टे जब भी आपको किसी चीज की quantity के बारे में पूछना है, quantity मतलब वो कितना है, उसके बारे में पूछना है, तो आप क्या यूज करेंगे, how much या how many, दो वर्ड्स हम यूज करते हैं, quantity के बारे में पूछने के लिए, first is how much and second is how many, we use much for things we cannot count and many for things we can count, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर तो दो चीज़े हो गई, लेकिन हम पूछना तो quantity ही चा रहे हैं, फिर इसके लिए दो अलग अलग चीज़े क्यों, तो how much हम much कहाँ पर यूज करते हैं, ऐसे चीजों के लिए जिसको हम count नहीं कर सकते, गिन नहीं सकते, ठ हैं सब आप गिन सकते हो? क्या? sugar, ठीक है, floor, क्यों यह सब के लिए हम much use करेंग, ठीक है, ऐसे चीजे जो countable नहीं है, जिसको आप count नहीं कर सकते हैं, वहाँ पर आपको many use करना है, ठीक है, many जैसे how many bananas, ठीक है, When we want a quantity of something, we say a kilo of or a two kilo of. जब हमको किसी cheese की quantity चाहिए, तो हम क्या बलेंगे? मुझे इस cheese का एक kilo देदो, जैसे I want a kilo of potato और I want two kilo of rice. जब हमें एक cheese खरिदना होगा, तो is. बतला, when we need to buy more than one thing, we use our. जब हमें एक cheese खरिदना होगा, जब हमें इस बोलेंगे, जब हमें एक से ज़्यादा cheese खरिदना होगा, जब हमें ज़्यादा बोलेंगे. तो जहाँ plural है, वहाँ हमने R use किया और जहाँ singular है, वहाँ पर हमने is use किया है. ठीक है?